हाई एवरिवन वेलकम बैक टू दे चैनल अनवेशास क्रियेटिविटी कैसे हैं आप सब लोग उम्मीद करती हूँ आप सब भी ठीक होंगे और मैं भी बिल्कुर ठीक और आज मैं शेयर करने जा रही हूँ आपके साथ में एक ऐसा कलेक्शन जो कि मैंने पहले शेयर किया थ तो कॉटन बैच्षीट कलेक्शन जो था वो आपको काफी पसंद आया था इसलिए उसमें मैंने आपसे बोला भी था कि मैं आपके साथ में विंटर में बुलन बैच्षीट कलेक्शन आपना शेयर करूंगी तो काफी लेट हो गया है लेकिन कोई बात नहीं अभी भी बहुत जादा बड़ा कलेक्शन नहीं है लेकिन जितनी भी बैच्षीट है इंक्लूडिंग माई DIY बैच्षीट जी हाँ इसमें मैं आपके साथ में शेयर करूंगी अपनी एक DIY वुलन बैच्षीट आप देखेंगे कि मैंने कितने नॉर्मल से कपड़े को बहुत ही वुलन बैच्षीट में मैंने उसको कनवर्ट किया उसके लिए वीडियो के एंड तक आपको जाना पड़ेगा और वीडियो अगर अच्छा लगे तो इसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी न भूले अपने फैमली एंड फ्रेंड्स में लाइक भी करना है और शेयर भ यह एक फ्लीज की बैच्षीट है डबल बैट की बैच्षीट यह आपने देखा होगा आपको लोकल मारकेट में एजीली अवैलिबल हो जाएगी और बहुत ही जादा खुबसूरत प्यारा प्रिंट है इसका बहुत ही वाम है और लगबग 2 साल पुरानी है अच्छली बैच्षीट शेयर करूंगी वह सब पिलो कवर के साथ में हैं लेकिन चूकी मैं आपको स्प्रेड़ करके दिखा रही हो और बार बार कट करना पड़ रहा है तो मैं पिलो कवर इसके साथ में आपको अटाच करके नहीं दिखाऊंगी यह वाली एक्शली स्प्रेड की और आपको भी आईडिया मिल सके कि अगर आपने पर्चेस करनी है तो इस टाइप के प्रिंट जो है वो हमेशा चलते रहते हैं और काफी अच्छे भी लगते हैं जिसे की आपको थोड़ा सार रेफरेंश मिल सके कि इसका प्रेंट ओवरॉल की तरीके का है पूरी भूलन है वेलवेट वाला फैदर वाला कपड़ा है यह बहुत जादा प्यारी लगती है मुझे और यह लगभग मेरी तीन से चार साल हो गए है इस बैटशीट को तो यह है म पटी जबने के लाद में भी यह वायत कलर की ऑप चीड है這邊 टच Мें है यह लगबग साफट और फैडेरी टचे है वाइट कलर में है इसलिए देखने में भी बहुत ज़्यदा खुबस 요रत हैसके साफ में पिलो हमार भी यह मैंने लोकल मार्केट से ली थी और ली भी बहुत सस्ते में थी I think 500 में ली थी मैंने यह बैचीट विद पिलो कवर तो यह भी मुझे बहुत जादा पसंद है और वो साइड में आप देख रहे हैं मेरी बैचीट का धेड़ पर आवा है अभी आपको दिखाऊंगी नेक्स्ट में जो नेक्स्ट मेरी बैचीट है वो है सिंग्डल बैट की बैचीट और यह मेरी अनवेशा के रूम के लिए है और इसको अनवेशा ऐसे कमफर्टर भी यूज करती है समर्स में और थोड़ी सी सॉफ्ट मतब है तो काफी फैदरी सॉफ्ट टच यह मैंने होम शॉप 18 से खरीदी थी आज से लगबग 8 या 9 साल पहले बहुत पुरानी बैचीट है वो जो ठीक से याद नहीं है exactly कितनी पुरानी है लेकिन काफी साल पुरानी है और काफी बार मैं इसको घर में ही वाश करती हूँ मशीन वाश और उसके बाद में भी यह एक भी इसके अंदर रुआ नहीं आया है पिलिंग नहीं हुए कुछ भी प्रॉब्लम नहीं हुए और आप देख सकते हैं इसके प्रिंट कितने जादा सुन्दर है बिल्कुल प्रिंसेज वाला है तो लिंक तो शायद पॉसिबल नह को शेयर नहीं हो गार मैं देख लूंगे अगर लिंक मिल गया तो मैं आपके साथ में शेयर कर दूंगी यह बहुत ही कमाल की बैचीट है और यह बैचीट है जी हाँ बैचीट डिया और कैसे बताऊ आपको कि यह देखें यह आप देख रहे हैं यह पूरा एक सूट का और यह पूरा एक सूट था वेलवेट का आप देख सकते हैं स्काइबलू कलर है कलर बहुत प्यारा है यहां पर कैमरा पर शायद यह उभर करके नहीं आ रहा है लेकिन कलर यह इतना जादा प्यारा है शायद आगे आप देख पा रहे होंगे क्योंकि लाइट यह और यूजस कर सकते इसको कैसे अईसा की ओतनाा सब्यारा प्रट से तुसके से ही कवेलवेट के वैक अगे आपकि अगर इसाथित बिस्तां है के तरीके वैलवेट के के तो आप सब्स्सेटर्ट से बनासकते हैं सपर तो यह जरा नहीं सब्सक्ता है तुपज शायकर yn प्च चोड़ाई थोड़ी कम रहागी है, तो यहां पर आप देख सकते हैं ये मैंने जॉआंट लगाया है, ये भी जॉआंट लगा है natuurlijk जो कि इतना पता नहीं चल पा रहा है लेकिन चुकि perfect package कपड़ा जो है, वो खींचता है, तोड़ा सा स्ट्रेचिबल होता है इसी लिए मैंने इसके पीछे आपको दिखाती हूं यह सिंपल कॉटन का कपड़ा लाग करके मैंने लगाया था यह 200 रुपीज का कपड़ा था और आप देखिए मेरी कितनी अच्छी फेस्टिव लुक वाली एक बेडशीट कंप्लीट तयार हो गई ह इसको आप किसी भी फेस्टिव ल पर आप स्प्रेट कर सकते हैं एक तोड़ी सी टाइप का यूज हो सकता है यह एक्स्ट जो मेरी बेडशीट है वह मेरी यह रीसेंट पर्चेश जो कि मैंने आप सबके साथ में शेयर भी की थी और यह मैंने आपको बोला था मैं फिर किसी और वीडियो में आपके साथ में स्प्रेट करके शेयर करूंगी तो ये देख सकते हैं आप ये है कुछ ब्राउन कलर की और इस टाइप के इसके मोटिफ है और बहुत ही फैदर टच इसका है वेलवेट टाइप का है इसका और बहुत जादा कमफर्टेबल बहुत जादा खुबसूरत प्रिंट है और एक अच्छी बेटशीट जरूर होनी चाहिए विंटर्स के लिए एक नहीं मतलब मैं तो कहूंगी कम से कम 3-4 बेटशीट तो एटलीस्ट होनी ही चाहिए सर्दियों के लिए कि आपने चेंज करने के लिए भी होना और अच्छी बेटशीट कमफर्टेबल बेटशीट एप्रोप्रियेट बेटशीट जो होती है वो आपके रूम के लुक को बिल्कुल ही चेंज करती है तो next मेरी ये वाली बेटशीट है इसके बाद में जो बेट कृटीक्राफ्ट हैंडलूम लोगों से ली गई है जो हैंडलूम का काम करते है वहाँ से खरी धी है इसकी में इसको स्प्रेड करती हूँ काफी है material है इसका woolen bed sheet है ये इस बेचीट जो है वो है मेरी शादी की bed sheet जी हाँ काफी साल बुरानी bed sheet है और आप देख सकते हैं ये कितना प्यारा color है maroon color में और black color में और beige color में ये इस type की bed sheet है king size bed की ये bed sheet है साथ में इसके pillow cover भी दिये हैं और side में इसमें पूरे overall इसमें ऐसा print है और इस तरफ से side से इसमें इस तरीके का design है साथ ही यहां पर दिये हुए है ये tassel जो कि इसको बहुत ही खुबसूरत लुप देते हैं और इस type की bed sheet जो है वो आप ये बहुत है बहुत जादा heavy है एक bread spread का का करती है यह काफी बड़ा और काफी heavy material है और बहुत ही ज्यादा प्यारी लगती है इस type की bed sheet जो होती है आपके रूम को बिल्कुल ही different और नया look create करने में बहुत help करती है तो यह वाली bed sheet को मैंने जितनी बार भी use किया है मुझे काफी सारी compliment मिले है हो सकता है आपको camera पर यह बहुत जादा कुछ appealing ना लग रही हो लेकिन या फिर हो सकता है उतनी eye catching ना लग रही हो बाकी यह जितने भी लोगों ने यह वाली bed sheet देखिया काफी compliment मुझे मिले है इस bed sheet के लिए तो बस यही था मेरा छोटा सा collection woolen bed sheet का आपको कैसा लगा मुझे comment करके जरूर बताएगा अगर अच्छा लगा यह video तो like और share जरूर से करें जल्दी ही मिलूंगी आपके साथ में एक interesting अगले video के साथ में तब तक के लिए bye bye be happy